बॉलिवड एक्टर राजपाल यादव की करोडों की संपत्ति को बैंक ने सीच कर दिया है यह मामला 2012 में रिलीस हुई एक्टर की फिल्म अतापता लापता से जुड़ा हुआ है इस फिल्म को राजपाल ने डारेक्ट किया था वही उनकी पतनी राधा यादव इसकी प्रोड्यूसर थी फिल्म के लिए राजपाल ने सेंट्रल बैंक ओफ इंडिया मुंबई की बांदरा ब्रांच से पांच करोडों का लोन लिया था अब लोन न चुका पाने के कारण उनकी शहजहापूर में सेट एंकलेव स्थित करोडों की संपत्ति को बैंक ने सीच कर दिया है मिडिया रिपोर्ट्स की माने तो मुंबई से सेंट्रल बैंक ओफ इंडिया के अधिकारी दो दिन पहले ही शहजहापूर पहुँचे थे रविवार को राजपाल की प्रॉपर्टी पर बैंक का बेन लगा दिया इसमें लिखा है कि ये संपत्ति सेंट्रल बैंक ओफ इंडिया मुंबई की है इस पर किसी तरह का कोई भी खरीद फरुक न की जाए सोमवार सुभा सेंट्रल बैंक ओफ इंडिया मुंबई के अधिकारी इस प्रॉपर्टी पर पहुँचे और इसे सीच कर दिया इसी के साथ बने रहे ही राजट्रमा टीवी के साथ धाने बाद इसाथ बने बाद बने रहे ही राज़ा से तरह के साथ भी खरॉपर्टी जाए